हम लोग ये देख रहे थे कि आवर्त सारणी का विकास किस प्रकार हुआ, वर्तमान की आवर्त सारणी हमें किस कैसे मिली है। तो उसमें से पहला है हमने देखा है डोबेराइनर का त्रिक नियम, सेकंड में देखा न्यूलैंड का अष्टक नियम, एंड थर्ड है आपका लोथर मेयर की व्यवस्था। ठीक है, तो लोथर मेयर जो अरेंजमेंट है वो किस प्रकार है उसको यहाँ पे देखने वाले हैं। लोथर मेयर ने कुछ मूलभूत गुण जैसे कि परमाणु आयतन, गलनांक, क्वथनांक, क्वथनांक आदि का अध्ययन किया। ठीक है, इन गुणों में से परमाणु आयतन का किसी तत्व के परमाणु भार के साथ ग्राफ आरेखित किया। उसने पाया कि जिन तत्वों के गुणों में समानता होती है उनकी ग्राफीय वक्र पर स्थिति भी समान होती है। ठीक, तो लोथर मेयर ने ये बताया कि अगर हम लोग परमाणु आयतन और परमाणु द्रव्यमान, ठीक है, परमाणु आयतन और परमाणु द्रव्यमान के बीच ग्राफ खींचे तो ग्राफ खींचे तथा तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में रखें। अगर परमाणु आयतन और परमाणु भार के बीच ग्राफ खींचें और तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम में रखें तो समान गुण वाले तत्व ग्राफ में हमें समान पोजीशन में, समान स्थिति में प्राप्त होंगे। ठीक है, जैसे कि परमाणु आयतन परमाणु द्रव्यमान के बीच हम लोग ग्राफ खींच रहे हैं और तत्व को उस क्रम में रख रहे हैं, मतलब बढ़ते क्रम में रख रहे हैं। किसके बढ़ते क्रम में? परमाणु भार के बढ़ते क्रम में रख रहे हैं। तो जो समान गुण वाले तत्व होंगे, जैसे कि समान गुण वाले तत्व या आ, मतलब समान स्थिति में मिलेंगे। अगर वो एक तत्व समान गुण वाला तत्व पहला तत्व ऊपर में मिल रहा है तो उसी उसी गुण के उसी गुण को रखने वाले दूसरे तत्व भी हमें ऊपर में ही मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ, प्रबल विद्युत विद्युत धनी तत्व, प्रबल विद्युत धनी विद्युत धनी जितने भी तत्व होते हैं, मतलब मतलब इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट जितने भी हैं आपके, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, ये वक्र के कहाँ पे प्राप्त हो रहे थे? शिखर पे। ठीक है, कम विद्युत धनी तत्व मतलब क्षारीय मृदा धा, धातु, एल्केलाइल अर्थ मेटल, जैसे मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, स्ट्रांशियम हो गया, बेरियम हो गया, ये कहाँ पे मिल रहे थे? उतार साइड में। जैसे कि ये ये शिखर साइड है और ये है आपका उतार साइड, यहाँ पे सेम पोजीशन पे आपको मिलेंगे। ठीक है, उसके बाद हैलोजन तत्व वक्र के चढ़ाव पर मिल रहे थे। हैलोजन तत्व कहाँ पे मिल रहे थे? वक्र के चढ़ाव पे। जैसे कि यहाँ पे है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ब्रोमीन नहीं दिया है, चलो ठीक है मैं यहाँ बता देती हूँ आपको कहाँ कहाँ पे मिल रहे होते हैं। ठीक है, लोथर मेयर ने परमाणु आयतन और परमाणु द्रव्यमान, यह है आपका सॉरी परमाणु आयतन और ये है आपका परमाणु द्रव्यमान, ठीक है। अगर तत्व को, अगर तत्वों के बीच परमाणु आयतन और परमाणु द्रव्यमान के बीच परमाणु ग्राफ कीजिए और तत्वों को बढ़ते क्रम पे रखें तो वहाँ पे जो ग्राफ प्राप्त होता है वो कुछ इस प्रकार होता है, ठीक है। तो इस, इसमें उन्होंने बताया कि जो समान गुण वाले तत्व हैं, जैसे कि आपके विद्युत धनी तत्व हैं। विद्युत धनी तत्व कौन कौन से हैं? विद्युत धनी तत्व, विद्युत धनी तत्व है आपके लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और रुबिडियम। ये कहाँ पे प्राप्त होंगे? आपको शिखर पर प्राप्त होंगे, यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या प्राप्त होंगे? लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और रुबिडियम, और यहाँ पे सीजियम छूट गया, यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ सीजियम, ठीक है। उसके बाद आ, कम विद्युत धनी तत्व, कम विद्युत धनी तत्व ये भी सेम पोजीशन में प्राप्त होंगे विद्युत धनी तत्व, जैसे कि मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रांशियम और बैरियम, ठीक है। तो शुरू में आता है barium, magnesium, calcium, barium, magnesium, calcium and strontium, और आता है बेरियम, ठीक है। ये है आपके कम विद्युत धनी वाले तत्व, ठीक। और उसके बाद क्या प्राप्त हो, होगा हमें? तो उसके बाद देखें तो यहाँ पे तीसरे में आ, हमें हैलोजन तत्व प्राप्त होंगे चढ़ाव साइड पर। चढ़ाव साइड पे हमें क्या प्राप्त होंगे? चढ़ाव पर halogen, fluorine, chlorine, bromine, iodine. अच्छा, यहाँ पे मैं लिख नहीं पाई हूँ। यहाँ पे शीर्ष पर ये प्राप्त होंगे और ये कहाँ पे प्राप्त होंगे? वक्र के उतार पर, उतार पर, ठीक है। ये उतार पर, ये शीर्ष पर और ये चढ़ाव पर, और ये चढ़ाव के मध्य में, चढ़ाव के मध्य में क्या? Helium, neon, argon, krypton, xenon, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं चढ़ाव पे शीर्ष पर हमें क्या प्राप्त है? विद्युत धनी तत्व। और कम विद्युत धनी तत्व क्या कहाँ पे प्राप्त होंगे? उतार साइड पे। जैसे कि ये है उतार साइड आपका, ये उतार साइड पे हमें ये प्राप्त होंगे। क्या क्या है? बेरियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रांशियम और बेरियम, ठीक है। ये बी ए है ना। उसके बाद हमें चढ़ाव पर हैलोजन तत्व प्राप्त होंगे। चढ़ाव पर हमें क्या प्राप्त होंगे? हैलोजन तत्व।
ये है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। उसके बाद चढ़ाव के मध्य में, जैसे कि इन दोनों के बीच में जो आपका हैलोजन तत्व है और विद्युत धनी तत्व है, उनके बीच में हमें प्राप्त होंगे चढ़ाव के मध्य में ये अक्रिय गैस, चढ़ाव के मध्य में अक्रिय gas, helium, neon, argon, krypton. हाँ, तो चढ़ाव के मध्य में हमें अक्रिय गैस प्राप्त होंगे, जैसे कि यहाँ पे आ जाएगा हीलियम, नियान, आर्गन, क्रिप्टॉन, जीनान, ठीक है। तो विद्युत धनी तत्व शिखर पर प्राप्त होंगे, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. कम विद्युत धनी तत्व उतार पर प्राप्त होंगे, मतलब इधर side beryllium, magnesium, calcium, strontium और बेरियम। उसके बाद चढ़ाव पर, मतलब यहाँ पे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है। उसके बाद चढ़ाव के मध्य में, मतलब बीच में helium, neon, argon, krypton, xenon. तो यहाँ पे ये पता है कि जितने भी विद्युत धनी तत्व, मतलब समान गुण वाले तत्व हमें समान स्थान पर प्राप्त हो रहे हैं। जितने भी विद्युत धनी हैं ऊपर प्राप्त हो रहे हैं, कम विद्युत धनी है वो एक ही साइड में कहाँ पे प्राप्त हो रहे हैं, उतार पे। यहाँ पे पोजीशन सबका सेम है, अगर भले ही यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान जैसे भार बढ़ रहा है तो आकार बड़ा होता जा रहा है, क्योंकि जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे परमाणु द्रव्यमान बढ़ेगा। तो पहले जिसका परमाणु द्रव्यमान कम था उसका आकार छोटा है, जिसका बड़ा है परमाणु द्रव्यमान ज़्यादा है उसका आकार बड़ा होते जा रहा है। तो भले ही पोजीशन सेम है लेकिन आकार यहाँ पे बढ़ रहा है। तो यहाँ पे जो लोथर मेयर थे उन्होंने ये बताया कि अगर परमाणु आयतन और परमाणु द्रव्यमान के बीच हम ग्राफ खींचें और तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम पर रखें, परमाणु भार मतलब प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या, ठीक है। तो तो परमाणु द्रव्यमान या फिर परमाणु भार के बढ़ते क्रम पे रखें तो समान गुणधर्म वाले तत्व हमें समान स्थान पे प्राप्त होते हैं, ठीक है। ये कहना था लोथर मेयर का। तो यहाँ पे देखो, तो अब देखो इस आधार पर मतलब जो मेंडलीफ थे उन्होंने ये बताया कि यदि तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार में व्यवस्थित कर उनके परमाणु भार के सापेक्ष उनके परमाणु आयतन को आरेखित किया जाए तो समान गुणों से युक्त तत्व समान स्थिति पर मिलते हैं। लोथर मेयर ने अपने वक्र द्वारा प्राप्त परिणाम को एक नियम के रूप में इस प्रकार दर्शाया, तत्वों के परमाणु आयतन उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन है। तत्वों के परमाणु आयतन उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन है। यदि तत्व को परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते हुए क्रम पे रखें तो समान समान गुण वाले तत्व हमें फिर से प्राप्त हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो, तत्व को हमने यहाँ पे परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम पे रखा है, परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते हुए क्रम पे रखा है। तो ऐसे ही रखते जाते हैं तो यहाँ पे जैसे कि ये लिथियम है तो यहाँ पे सोडियम समान स्थिति पर फिर से प्राप्त हो गया। मतलब समान गुण वाले तत्व हमें फिर से बार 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 प्राप्त होते हैं। इसी कारण उन्होंने बताया कि परमाणु आयतन उनके परमाणु द्रव्यमान का आवर्ती फलन होता है। ठीक है, अगर उन तत्वों को हम लोग रखते जाएं रखते जाएं तो वहाँ पे परमाणु द्रव्यमान के परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम पे रखते जाएं तो हमें समान गुण वाले तत्व बार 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 प्राप्त होते हैं। इस कारण आवर्ती शब्द का यूज़ हुआ है और फलन इसलिए बोला गया है क्योंकि यहाँ पे दो वेरिएबल्स के बीच तुलना की गई है, मतलब दो वेरिएबल्स के बीच संबंध बताया गया है। सॉरी, यहाँ पे दो वेरिएबल्स के बीच संबंध बताया गया है, इसी कारण फलन शब्द का यूज़ हुआ है और आवर्ती शब्द का यूज़ इसीलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पे गुणों की पुनरावृत्ति होती है। ठीक है, अब क्या हुआ, लोथर मेयर को जब परमाणु क्रमांक के बारे में पता चला तो उन्होंने क्या किया, एक नई परिभाषा दी, उन उस परिभाषा को संशोधित किया और एक नई परिभाषा दी। वो परिभाषा ये थी, जब तत्वों के परमाणु आयतन सॉरी तत्वों के परमाणु आयतन उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। यह परिभाषा उन्होंने तब दिया जब परमाणु क्रमांक की खोज हो गई थी, जब लोगों को ये लगा कि सारणी को, आवर्त सारणी को परमाणु भार के बढ़ते क्रम पे नहीं, परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम पे रखा जाए, तब उन्होंने भी ये अपने नियम को सुधारा और कहा कि तत्वों के परमाणु आयतन उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। मतलब ये है कि अगर तत्वों को परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम पर रखें तो समान गुण वाले तत्व हमें समान स्थिति पर प्राप्त होंगे, मतलब समान गुण वाले तत्वों की पुनरावृत्ति होगी, है ना। ये बाद में उन्होंने संशोधित किया। उसके बाद देखते हैं मेंडलीफ की आवर्त तालिका। ठीक है, अब देखेंगे मेंडलीफ की आवर्त तालिका। डी आई मेंडलीफ ने अर्थपूर्ण वर्गीकरण किया। भले ही वर्गीकरण सभी ने किया था, न्यूलैंड ने भी किया था, लोथर मेयर ने किया था, जो अर्थपूर्ण वर्गीकरण है जिसको जिसका महत्व आवर्त सारणी को एक नई रूप देने में हुई, वो है मेंडलीफ। उसने तत्वों के गुणों के साथ साथ उनके यौगिक के गुणों का भी अध्ययन किया। उन्होंने बस ये नहीं देखा कि जो तत्व है, जैसे कि लिथियम है, लिथियम का गुण क्या है, तो उन्होंने, हाँ ये तो सभी आ, सभी वैज्ञानिक ने प्राय प्राय देखा था, लेकिन मेंडलीफ ने जो अर्थपूर्ण प्रयास इस प्रकार किया क्योंकि जैसे कि आपका लिथियम है तो लिथियम के ही गुण को नहीं बल्कि लिथियम के जो यौगिक हैं उनके कैसे गुण हैं इनके बारे में भी उन्होंने देखा था। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं। अगर तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम पे रखें, हाँ यहाँ पे है, यदि तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार में व्यवस्थित किया जाए तो समान गुण वाले तत्व की एक निश्चित अंतराल के बाद पुनरावृत्ति होती है। यह अंतराल आपका आवर्त कहलाएगा। जैसे कि यह आपकी मेंडलीफ की आवर्त सारणी।
ये है मेंडलीफ की आवर्त सारणी, ठीक है। तो मेंडलीफ ने क्या कहा, अगर तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु भार में रखें तो तो एक निश्चित अंतराल के बाद, एक निश्चित अंतराल के बाद तत्वों के गुणों में क्या होती है, पुनरावृत्ति होती है। मतलब ये है, जैसे कि ये है, जैसे कि अगर तत्वों के परमाणु भार के बढ़ते क्रम पे मैं रख रही हूँ, जैसे कि लिथियम है, लिथियम के बाद क्या आएगा, बेरिलियम, उसके बाद बोरान, उसके बाद कार्बन, उसके बाद नाइट्रोजन, उसके बाद ऑक्सीजन, फ्लोरीन, उसके बाद शायद नियान की खोज उस समय नहीं हुई थी, उसकी खोज बाद में हुई। उसके बाद आता है आपका सोडियम, उसके बाद मैग्नीशियम, है ना। तो अगर इनके बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम पे रखें, यहाँ पे परमाणु भार सिक्स पॉइंट नाइन नाइन होता है, उसके बाद जो बेरिलियम का होता है nine point zero one two होता है, बोरान का जो होता है ten to the ten point eight ऐसे कुछ कर करके यहाँ पे परमाणु भार होता है, उसको मैं नहीं लिख रही हूँ। तो उन्होंने देखा मेंडलीफ ने कि जैसे कि लिथियम है, लिथियम के बाद इनके कुछ गुणों के बारे में देखा कि हाँ लिथियम कैसा है, उसकी भौतिक गुण क्या है, उसके रासायनिक गुण क्या है। भौतिक गुण जो हम लोग देख के बताते हैं, रासायनिक गुण जिसके लिए हमें उसके अवयव का पता करना पड़ेगा, जैसे कि लिथियम किससे मिल करके बना है। अगर रासायनिक गुण देखना है तो अब ये देखेंगे कि ये लिथियम किसी दूसरे तत्व के साथ किस प्रकार से क्रिया करता है। तो मेंडलीफ ने ये देखा, भौतिक गुण तो उन्होंने देखा ही था कि भौतिक गुण मतलब लिथियम किस प्रकार दिखता है, उसका रंग कैसा है, उसमें गंध कौन सी होती है, फ्लेम टेस्ट अगर करते हैं मतलब इसको जलाते हैं तो कौन से रंग का जलता है। उसके बाद रासायनिक गुण, रासायनिक गुण के लिए उन्होंने किसको चुना, हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को। मतलब यह है कि यहाँ पे जितने भी तत्व हैं उनकी हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से क्रिया करवाती क्रिया करवाते गए। तो उन्होंने देखा कि पहले लिथियम जो होता है हाइड्रोजन के साथ क्रिया करके क्या बनाता है, हाइड्राइड बनाता है, और ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके क्या बनाता है, एल आई ओ टू बनाता है, ठीक है। मतलब अगर सूत्र को देखें तो हाइड्रोजन के साथ क्रिया करके, यहाँ पे लिखते हैं हाइड्रोजन के साथ क्रिया करेगा तो वो हाइड्राइड बनाएगा। जैसे कि आर है, आर जो है, आर क्या है, यहाँ पे जो आपके तत्व है उसको मैं यहाँ पे डिनोट करने के लिए आर लिखी हूँ, और यहाँ पे पहला जो समूह है उसके लिए सूत्र हो जाएगा आर एच, यहाँ पे जो तत्व लिखोगे वो रहेगा। और उसके बाद अगर ऑक्सीजन का देखें, ऑक्सी आर जो होता है मतलब जो तत्व होता है ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या बनाएगा, आर ओ टू बनाएगा। पहले समूह में जितने भी तत्व होंगे, ठीक है, वो इसी लक्षण को, इसी गुण को प्रदर्शित करेंगे। तो मेंडलीफ ने देखा कि लिथियम, उसके बाद बेरिलियम, बोरान, इन सभी के गुणों को देखते गए, देखते गए, देखते गए, तो अंत में यहाँ पे वो सोडियम के पास पहुँचे तो उन्हें लगा कि यहाँ पे जो लिथियम होता है, लिथियम के भौतिक गुण और सोडियम के भौतिक गुण समान थे। अब उन्होंने रासायनिक गुण को देखा, लिथियम जो होता है हाइड्रोजन से क्रिया करके हाइड्राइड बनाता है, एल I H बनाता है और ऑक्सीजन से क्रिया करके एल आई ओ टू बनाता है। अगर सूत्र को देखें तो यहाँ पे जो तत्व होता है आपका लिथियम, वो हाइड्राइड बनाता है। मतलब अगर इसको आर लिखें तत्व को तत्व को यहाँ पे आर से डिनोट किया गया है तो आर एच बनाएगा और R O I R O two बनाएगा, है ना। उसी तरह से जो सोडियम होता है वो भी हाइड्रोजन से क्रिया करके हाइड्राइड बनाता है, एन ए एच बनाता है और ऑक्सीजन से क्रिया करके एन ए ओ टू बनाता है, ऑक्साइड बनाता है। मतलब यहाँ पे उनके भौतिक गुण और रासायनिक गुण क्या हो रहे थे, मिल रहे थे। उसी तरह से यहाँ पे जो बेरियम है, ठीक है, यहाँ पे जो बेरिलियम है उसके रासायनिक गुण मैग्नीशियम से और उसके भौतिक गुण मैग्नीशियम से मिल रहे थे, ठीक है। उसी प्रकार जैसे जैसे तत्व, जैसे जैसे परमाणु भार के बढ़ते क्रम पे रखते गए तो वहाँ पे समान गुण वाले तत्व कुछ निश्चित अंतराल के बाद हमें मिल रहे थे। तो उन्होंने क्या किया, सोडियम को यहाँ से उठा करके यहाँ पे रख दिया, यहाँ पे कहाँ, लिथियम के नीचे में किसको रख दिए, सोडियम को, ठीक है। इस तरह से एक अलग समूह हमें प्राप्त हुए। जैसे कि यहाँ पे परमाणु भार के बढ़ते क्रम पे तत्वों को रख रहे हैं तो क्या हुआ, आ, मतलब मेंडलीफ ने देखा कि समान गुण वाले तत्व और समान, हाँ, समान भौतिक और समान रासायनिक गुण वाले तत्व कुछ निश्चित अंतराल के बाद मिल रहे थे। जैसे कि इस अंतराल के बाद हमें समान गुण वाले तत्व मिल गए। उसके बाद जैसे बेरियम को देखें, बेरिलियम को देखें तो यहाँ पे इस तो यहाँ पे इस अंतराल के बाद आपको ये मैग्नीशियम मिल गए जिन दोनों के गुण समान थे। तो इस अंतराल को उन्होंने क्या कहा पता है, आवर्त कहा। इस अंतराल को ही उन्होंने आवर्त कहा, ठीक है। और जैसे जैसे सेम समान तत्व मिल रहे थे उसको वहाँ से उठा करके इसके नीचे में रखते गए। जैसे बेरियम और मैग्नीशियम के गुण समान है तो मैग्नीशियम को यहाँ से उठा करके कहाँ पे रखेंगे, बेरियम के नीचे में। तो इस तरह से अगर रखते जाएं, समान गुण वाले तत्वों को एक सीरीज में रखें तो हमें क्या प्राप्त हो गया, ऐसा ग्रुप प्राप्त हो गया जिनके सभी, जिनमें ऐसा ग्रुप प्राप्त हो जाएगा जिसमें जितने भी तत्व होंगे उनके गुण आपस में क्या होंगे, समान होंगे, है ना। तो इस तरह से मेंडलीफ ने किया। तो आगे देखते हैं मेंडलीफ यहाँ पे इसमें परमाणु भार को बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कर तत्वों को एक तालिका में समूहबद्ध किया, जिसे मेंडलीफ ने आवर्त तालिका नाम दिया, ठीक है। इस तरह परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम पे रखते गए तो समान गुण वाले तत्व हमें कुछ निश्चित समय के बाद, निश्चित अंतराल के बाद मिल रहे थे, तो उनसे उन्होंने उठा करके एक उसके नीचे में रखते गए, रखते गए, समान गुण वाले तत्व को एक समूह में, एक समूह में रखते गए, जिससे अलग अलग ग्रुप, समान गुणों वाले तत्व के अलग अलग ग्रुप हमें प्राप्त होते गए। तो देखो जैसे कि यहाँ पे लिथियम, यहाँ से सोडियम था, सोडियम के गुण लिथियम किससे सम, समान था? लिथियम से समान था, तो इसके नीचे में हमने सोडियम को रख दिया। तो यहाँ पे जितने भी तत्व आएँगे, अब कुछ ऐसे होंगे जो सोडियम से भी समानता रखते होंगे, जैसे कि आपका पोटेशियम है, ठीक है। पोटेशियम के गुण किससे समान, किसके समान होते हैं? सोडियम के समान होते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिथियम है, लिथियम के बाद मिला आपको beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और सोडियम, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम के बाद aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, chlorine के बाद शायद आर्गन की खोज नहीं हुई थी, पोटेशियम, उसके बाद है आपका कैल्शियम, है ना। तो यहाँ पे उन्होंने देखा कि यहाँ पे लिथियम के गुण किससे मिल रहे थे? सोडियम से। लिथियम के गुण सोडियम से मिल रहे थे, तो सोडियम को उठा के उन्होंने लिथियम के नीचे में रख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो पोटेशियम थे उसके गुण किससे मिल रहे थे? सोडियम से मिल रहे थे, तो पोटेशियम को उठा के उन्होंने इसके नीचे में रख दिया। उसी तरह से यहाँ पे जो बेरियम है, बेरियम के गुण किससे मिल रहे थे? इस मैग्नीशियम से, तो मैग्नीशियम को यहाँ से उठा के उन्होंने बेरियम के नीचे में रख दिया, ठीक है। उसके बाद जो कैल्शियम है उसके भी गुण किससे मिल रहे थे? इस मैग्नीशियम से, तो उसको उन्होंने उठा के यहाँ पे रख दिया। तो इस तरह से हमें यहाँ पे समान गुण वाले तत्वों को रखते गए, तो यहाँ पे एक ऐसे समूह हमें प्राप्त हो रहा है जिनके आपस में, जिन, जिसमें जितने भी तत्व हैं उनके गुण आपस में क्या है? समान है। तो इन समूह को, इन समूह को उन्होंने क्या नाम दिया? वर्ग कहा, वर्ग या फिर ग्रुप, ठीक है, वर्ग या फिर ग्रुप। अगर इस तरह से तत्वों को रखते गए, रखते जाएँगे, रखते जाएँगे तो यहाँ पे हमें क्षैतिज पंक्ति जो हमें प्राप्त होगी, ऐसी क्षैतिज पंक्ति उसके हम आवर्त कहेंगे और ऊपर में जो समान गुण वाले तत्व हमें प्राप्त होंगे उन्हें वर्ग कहेंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे मेंडलीफ की आवर्त तालिका का महत्व क्या है, ठीक है। मेंडलीफ की आवर्त तालिका का महत्व पहला है कि यह रसायन शास्त्र का विधिवत अध्ययन करने में सहायक है। इसका मतलब यह है कि अगर हम किसी एक ग्रुप के बारे में देखें, एक ग्रुप में किसी एक तत्व के बारे में पता करते हैं कि इसके गुण कौन से हैं, रासायनिक गुण क्या है, भौतिक गुण क्या है, तो उस वर्ग में जितने भी तत्व होंगे उन सभी के गुणों के बारे में हमें पता चल जाएगा, क्योंकि इनमें समान गुण वाले तत्व को ही तो रखा गया है ना। तो ये है कि अगर एक वर्ग के, एक ग्रुप के एक तत्व के बारे में पता चलता है तो उस वर्ग में जितने भी तत्व हैं उनके बारे में हम आसानी से पता कर सकते हैं। ये है। उसके बाद दूसरा, दूसरा महत्व क्या है, नए तत्वों की भविष्यवाणी करने में। मेंडलीफ की जो आवर्त तालिका है नए तत्वों की भविष्यवाणी करने में सहायक है। क्यों? क्योंकि मेंडलीफ ने क्या किया था, मेंडलीफ ने अपनी आवर्त तालिका में आप मतलब आवर्त जो तालिका है उनमें कुछ स्थान रिक्त छोड़े थे।
ठीक है, आवर्त तालिका बनाई थी, उसके बीच बीच में खाली स्थान छोड़ दिए थे, ठीक है। और खाली स्थान के लिए उन्होंने भविष्यवाणी की थी कि अगर बाद में तत्व की खोज होती है, वहाँ पे जो खाली स्थान है उनमें ऐसे तत्व भरे जाएँगे जिनके लिए उन्होंने पहले से ही भविष्यवाणी कर दी थी। ऐसे तत्व आएँगे, उनके गुण इस प्रकार होंगे, ऐसे होंगे, ऐसे करके उन्होंने भविष्यवाणी की थी। और बाद में जब त, उन तत्वों की खोज भी हुई तो उनकी भविष्यवाणी क्या थी, एकदम सही थी, ठीक है। तो तो कि हाँ, उन्होंने खाली स्थान छोड़े थे, इसी कारण नए तत्व की खोज होने में हमें क्या मिली, सहायता मिली, ठीक है। उसके बाद है, यहाँ पे उदाहरण है, उसने स्कैंडियम, गैलियम, जर्मेनियम के गुणों के बारे में जो अनुमान लगाया था वह सत्य साबित हुआ था। उन्होंने देखो बीच बीच में खाली स्थान छोड़ दिए थे, ठीक है। तो उसके लिए उन्होंने भविष्यवाणी की थी कि यहाँ पे जो तत्व आएगा वो ऐसे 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 क्या होगा, गुणों वाला होगा। तो बाद में तत्व की खोज होती गई और वहाँ पे रखते गए तो उन्होंने पाया कि जो मतलब मेंडलीफ ने भविष्यवाणी की थी वो एकदम क्या थी, करेक्ट थी। अब क्या है परमाणु भार का संशोधन। मेंडलीफ की आवर्त तालिका हमें यह बताती है कि कुछ तत्वों के परमाणु भार क्या थे, पहले गलत लिखे गए थे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे बेरिलियम, बेरिलियम का परमाणु भार पहले तेरह दशमलव पाँच माना गया था क्योंकि उसका तुल्यांकी भार इतना था, उसकी संयोजकता पहले तीन मानी गई थी, किंतु मेंडलीफ ने बेरिलियम की संयोजकता दो मानकर उनका परमाणु भार नौ तय किया। तो इस प्रकार मेंडलीफ की जो आवर्त तालिका है हमें परमाणु भार को सही करने में क्या हुई, कारगर सिद्ध हुई, ठीक। उसके बाद है अनुसंधान में सहायक। जो मेंडलीफ की आवर्त तालिका है वो अनुसंधान में भी सहायक हुई। किस प्रकार से? मेंडलीफ की आवर्त तालिका की सहायता से यह अनुमान लगाया जा सकता है कि कोई तत्व अन्य तत्वों के साथ कैसा व्यवहार करेगा, क्योंकि मेंडलीफ ने तत्वों मेंडलीफ ने जो आवर्त तालिका रखी थी उनमें जो आधार था भौतिक और रासायनिक गुण था। जैसे कि लिथियम के नीचे में सोडियम को इस इसलिए रखे हैं क्योंकि उनके भौतिक गुण और रासायनिक गुण लिथियम के भौतिक और रासायनिक गुण से मिल रहे हैं। तो मेंडलीफ की आवर्त तालिका का आधार है भौतिक गुण और रासायनिक गुण। तो इसी के बारे में बोला जा रहा है, तो इसी के बारे में यहाँ पे बोला जा रहा है कि यहाँ पे जितने तत्व हैं वो दूसरे तत्व से किस प्रकार व्यवहार करेंगे, ठीक है, उसके बारे में हम इस मेंडलीफ के आवर्त तालिका से आसानी से बता सकते हैं। इस प्रकार यह अनुसंधान में भी सहायक है कि यह तत्व दूसरे तत्व से किस प्रकार व्यवहार करेगा, इसके बारे में हम लोग बता सकते हैं। अब देखेंगे मेंडलीफ की आवर्त तालिका के दोष। अब देखते हैं मेंडलीफ की आवर्त तालिका के दोष। तो पहला दोष है हाइड्रोजन की स्थिति अनिश्चित है। मेंडलीफ ने जो अपनी आवर्त तालिका दी थी, पेज नंबर 206 में है, देख लेना आप लोग। तो उसमें क्या था कि जो हाइड्रोजन होता है, जो हाइड्रोजन होता है, ठीक है, वो समूह पहला पहला समूह से और इस सातवां समूह, ठीक है, इन दोनों समूह के तत्वों की भांति व्यवहार करता है। मतलब ये है कि यहाँ पे जो हाइड्रोजन है उसको पहले समूह में भी हम लोग रख सकते हैं और सातवें समूह में भी रख सकते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन के जो गुण हैं इस इनमें जो तत्व हैं उनसे भी मिलते हैं और इनमें जो तत्व हैं उनसे भी मिलते हैं। तो हाइड्रोजन को उन्होंने यहीं पे क्यों रखा है, फर्स्ट समूह में ही क्यों रखा है, इसके बारे में उनके पास कोई स, आ, मतलब आ, आ, मतलब सबूत नहीं था, या फिर यूँ कहें कि उन्होंने इसके बारे में कोई कुछ धारणा या फिर अवधारणा प्रस्तुत नहीं किया था कि हाइड्रोजन को पहले समूह में क्यों रखा गया है, जबकि हाइड्रोजन के ग्रुप हाइड्रोजन के जो गुण जो है सातवें समूह के तत्व से भी क्या हो रहे थे, मिल रहे थे। तो या तो यहाँ पे रखा है तो ठीक है, यहाँ पे रखा गया है तो, लेकिन यहाँ पे रखने का यहाँ पे उसका कोई कारण उन्होंने नहीं बताया था। दूसरी कमी है आइसोटोप की स्थिति, मतलब समस्थानिक की स्थिति। कई तत्वों के क्या होते हैं, समस्थानिक होते हैं। समस्थानिक वे होते हैं जिनका परमाणु क्रमांक समान होता है, लेकिन परमाणु भार क्या होता है, अलग-अलग होता है, ठीक है। तो, तो मतलब जो मेंडलीफ की आवर्त तालिका है उनमें समस्थानिक के लिए कोई स्थान नहीं दिया गया है। जैसे क्लोरीन के दो समस्थानिक होते हैं, एक का परमाणु भार पैंतीस होता है और दूसरे का कितना होता है, सैंतीस। तो क्लोरीन को दो जगह पे, दो जगह पे रखना चाहिए, लेकिन क्लोरीन को एक जगह पे ही रखा गया है। इसका मतलब यह है कि मेंडलीफ ने समस्थानिक के लिए कोई स्थान ही नहीं छोड़े थे। दूसरा, तीसरा, तीसरी कमी है गुणों की समानता को प्रधानता देना। मेड हाँ तो गुणों की समानता को प्रधानता देना। मेंडलीफ ने तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु भार के क्रम पे रखा था, किंतु किसी समूह विशेष में आ, किसी समूह विशेष में तत्वों को रखने का जो आधार था उन्होंने गुण को ही माना है। भले ही उन्होंने परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम पे तत्वों को रखा है, लेकिन पहले समूह में जो तत्व हैं, दूसरे समूह में जो तत्व हैं, उनको रखने का आधार उनका क्या था, गुणों की समानता, गुणों की समानता होना। तो पोटेशियम को आर्गन के पहले, पोटेशियम को जो पोटेशियम है आर्गन के पहले रखते, पोटेशियम को आर्गन के पहले रखते, क्योंकि पोटेशियम का जो परमाणु भार है, ठीक है, पोटेशियम का परमाणु भार आर्गन से क्या है, कम है। पोटेशियम जो है आपका, पोटेशियम का परमाणु भार है thirty nine, thirty nine point zero nine eight, and जो आर्गन है आपका, आर्गन, ए आर, आर्गन का परमाणु भार कितना है? Thirty nine point nine four eight. तो इसका मतलब ये है कि पोटेशियम पहले आता, उसके बाद आर्गन आता, लेकिन मेंडलीफ की आवर्त सारणी में देखना आर्गन क्या है, पहले है, आर्गन के बाद आता है आपका पोटेशियम, है ना, ऐसा है। तो भले ही इसका परमाणु भार क्या है, ज़्यादा है, आर्गन का परमाणु भार ज़्यादा है, यहाँ पे देखो ज़्यादा है इसकी अपेक्षा, किसकी अपेक्षा, आ, इस पोटेशियम की अपेक्षा। तो आर्गन को, आर्गन को कहाँ पे रखना चाहिए, पीछे में रखना चाहिए, पोटेशियम को पहले रखना चाहिए। लेकिन मेंडलीफ ने ये देखा कि जो आर्गन के गुण हैं, आर्गन के जो गुण हैं उत्कृष्ट समूह से मिलते हैं, लेकिन जो पोटेशियम के गुण हैं वो पहले समूह से मिल रहे थे, तो इसी कारण पोटेशियम को बाद में रखा गया है और आर्गन को पहले रखा गया है। अगर इसको आ, मतलब इसके विपरीत रख देते, इधर इसके जगह में इसके मतलब ऐसे रख देते, इसको पहले समूह में, आर्गन को पहले समूह में और पोटेशियम को जीरो वाले उत्कृष्ट समूह में रख देते, तो यहाँ पे जो आवर्त सारणी है वो पूरी तरीके से चेंज हो जाता। ठीक है, इसी को बोला गया है कि मेंडलीफ ने तत्वों को रखने के लिए जो मेन आधार मेन आधार जो चुना है वो है उनके गुणों का। ठीक है, मतलब उनके भौतिक गुण और रासायनिक गुणों को उन्होंने मेज़र करके रखा है। उसके बाद अगर देखें तो लैंथेनाइट तथा एक्टिनाइट की स्थिति, मेंडलीफ ने क्या किया है, जो लैंथेनाइट तत्व होते हैं, मतलब लैंथेनाइट जो होता है परमाणु क्रमांक आपका लैंथेनम, लैंथेनम 57 परमाणु के बाद जो तत्व आते हैं आपके, ठीक है, लैंथेनाइट तत्व यहाँ पे लिखा है, देखिएगा लैंथेनाइट तत्व, इसको कहाँ पे रखा है, इसी इस यहीं पे रखा गया है छठवें आवर्त में। और जो एक्टिन एक्टिनियम के बाद आता है, ये एक्टिनियम के बाद आता है आपके एक्टिनाइट तत्व, इनको छठवें और सातवें आवर्त में ही रखा है। मेंडलीफ ने लैंथेनाइट तत्व को और एक्टिनाइट तत्व को छठवें और सातवें आवर्त में ही रखा है। तो उनके पास ये उत्तर नहीं था कि इन तत्वों को छठवें आवर्त में और सातवें आवर्त में क्यों रखा गया है। ठीक है, उसके बाद अगला दोष है, मेंडलीफ ने क्या किया है, जो समान गुण वाले तत्व हैं उनको अलग-अलग रख दिया गया है। जैसे कि सिल्वर और थैलियम, बेरियम और लेड, कॉपर एवं मरकरी, ये आपस में समानता रखने वाले क्या होते हैं, तत्व हैं, लेकिन इन्हें अलग-अलग समूह में रख दिया गया है। अलग-अलग समूह, समूह मतलब समझ रहे हो ग्रुप, पहला दूसरा तीसरा, जो इस तरह से ग्रुप है उसे अलग-अलग ग्रुप में रख दिया गया है। समान गुण वाले तत्व है तो एक ही ग्रुप में रखना चाहिए, पर ऐसा नहीं है। ठीक है, और क्या किया है, जो असमान गुण वाले तत्व हैं उनको एक समूह में रख दिया गया है। जो असमान गुण वाले तत्व हैं उनको एक समूह में और जो समान गुण वाले तत्व हैं उनको अलग-अलग समूह में रखा गया है। ठीक है, तो ये है आपका, जैसे कि ये हमें ये पता है कि जो मेंडलीफ ने मेंडलीफ ने प्रत्येक समूह को, जैसा पहला समूह है, दूसरा समूह है, तीसरा, चौथा, जितना भी समूह है उनको दो उपसमूह में बांटा था, ए उपसमूह और बी। प्रत्येक को दो उपसमूह में बांटा था और इसमें कुछ तत्व और इसमें कुछ तत्व। जैसे कि पहले ए उपसमूह है जो आपका, उसमें हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, और बी उपसमूह है उसमें कॉपर है, सिल्वर है और गोल्ड है। ठीक है, तो इस प्रकार से मेंडलीफ ने प्रत्येक समूह को दो उपसमूह में बांटा था, है ना। लेकिन फिर भी कुछ असमान गुण वाले तत्व को उन्होंने एक ही समूह में रख दिया था। भले ही इन्होंने दो उपसमूह में बांट बांटे हैं भाई, लेकिन फिर भी असमान गुण वाले तत्व को इस इसी समूह में या फिर किसी एक समूह में उन्हें नहीं रखना चाहिए था। यहाँ पे देखो, यद्यपि एक समूह को दो उपसमूह में विभाजित कर दिए गए हैं, फिर भी इन दो उपसमूह ए और बी में रखे गए तत्व आपस में कोई समानता नहीं रखते थे। ठीक है, ए और तथा बी उपसमूह में जो तत्व रखे गए थे वे आपस में समान होने चाहिए, कम से कम कुछ गुण उनके मिलने चाहिए, पर ऐसा नहीं था। दोनों क्या थे, दो इन दोनों उपसमूह में रखे जो तत्व थे वे आपस में समान नहीं थे। जैसे कि पहला समूह के तत्व क्षारीय धातु लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम अभी मैंने बताया, आदि मुलायम धातु है, जबकि जो बी समूह है कॉपर है, सिल्वर है और, और आपका जो है गोल्ड मतलब सोना, ये क्या है, कड़े हैं। तो ये एक दूसरे के क्या हो गए, विपरीत हो गए, है ना, ये एक दूसरे के क्या हो गए, विपरीत हो गए। तो कुछ ऐसे तत्वों को रखना चाहिए जो कुछ न कुछ उन दोनों के गुण क्या हो, हो रहे हो, मिल रहे हो। उसके बाद आठवां समूह, समूह आठवां के नौ तत्वों को किन समानता के आधार पर एक ही जगह पर रख दिया गया है तथा तीन त्रिक बना दिया गया है, इसका सुसंगत उत्तर मेंडलीफ के पास नहीं था। जो आपका आठवां समूह है इसके बारे में बोला जा रहा है यहाँ पे, इस संक्रमण त्रिक है ना, उसके बारे में बोला जा रहा है यहाँ पे <clears throat> कि आठवां समूह, इसमें नौ तत्वों को किन समानता के आधार पर इस एक ही समूह में रख दिया गया है, इसका सुसंगत उत्तर उनके पास नहीं था। अब अगला आपका दोष है, मतलब मेंडलीफ की आवर्त तालिका अगला दोष ये है कि मेंडलीफ ने तत्वों के मध्य आवर्तिता के कारण को नहीं समझा पाया। मतलब आवर्तिता का कारण क्या था, ये उत्तर अभी आ जाएगा जस्ट। ठीक है, तो आवर्तिता के कारण को मेंडलीफ नहीं बता पाए थे। तो ये सभी क्या है, मेंडलीफ की आवर्त तालिका के दोष है। पहला है हाइड्रोजन का स्थान अनिश्चित था, समस्थानिक के लिए कोई स्थान नहीं छोड़े थे।
और उन्होंने गुणों की समानता को प्रधान माना है। मतलब ये देखा है कि अगर हाँ ये इसमें क्या है जैसे कि किसी भी ग्रुप में, किसी भी ग्रुप को देखें तो ये पता चलता है कि भले मतलब यहाँ पे हमने देखा आर्गन और पोटेशियम, यहाँ पे आर्गन का परमाणु भार ज़्यादा है, उसके बाद पोटेशियम का क्या है, कम है, जबकि इसके बाद में वो रखा गया है, नीचे में रखा गया है, मतलब इसके बाद रखा गया है। तो उन्होंने ये देखा है कि आर्गन को पहले इसलिए रखा गया है क्योंकि उनके गुण इस उत्कृष्ट समूह से मिल रहे थे, और पोटेशियम को पहले समूह में इसलिए रखा गया है क्योंकि पोटेशियम के गुण इस पहले समूह से मिल रहे हैं। तो यहाँ पे उन्होंने गुण को पहले आधार माना है, उसके बाद उन्होंने परमाणु भार को रखा है, ठीक है। तो अब देखते हैं परमाणु क्रमांक क्या है। परमाणु क्रमांक क्या होता है? परमाणु क्रमांक तथा आधुनिक आवर्त नियम। इससे पहले हमने परमाणु क्रमांक क्या होता है उसके बारे में देखा था कि पहले क्या था कि जो कैथोड है, कैथोड कैथोड से निकलने वाली जो किरण है आपकी एक्स किरण, एक्स किरण को हम यहाँ पे विभिन्न धातु से बने एनोड पर डालते हैं तो यहाँ से हमें आ, क्या प्राप्त हुए थे, एक्स किरण प्राप्त हुए थे। कैथोड से निकलने वाली विभिन्न आवृत्ति, कैथोड से निकलने वाली विभिन्न अल्फा किरणों को जब हम यहाँ पे एनोड पर डालते हैं, यह एनोड जो होती है विभिन्न अलग-अलग धातुओं की बनी होती है, तो यहाँ पे हमें एक्स किरण प्राप्त हुई थी, है ना। तो, तो यहाँ पे होता क्या है, जो आपका एक्स किरण होता है, ठीक है, यहाँ पे जो एक्स किरण है उसकी आवृत्ति का वर्गमूल, एक्स किरण की आवृत्ति का वर्गमूल क्या होता है, एक पूर्णांक होता है। एक पूर्णांक क्या होता है, संख्या होता है। यहाँ पे एक्स किरण की आवृत्ति का जो वर्गमूल होता है वो एक पूर्णांक संख्या होता है। यहाँ पे ए और बी आपका कांस्टेंट है, मतलब स्थिरांक है, लेकिन जे क्या है, एक पूर्णांक संख्या है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जैसे जैसे अगर तत्वों को चेंज करते जाएं, सोना को लें, चांदी को लें, अगर अलग अलग तत्वों को रखते जाएं, तो यहाँ पे पूर्णांक भी क्या होता जाएगा, चेंज होता जाएगा, ठीक है। युवा ब्रिटिश भौतिकविद हेनरी मोस्ले ने विभिन्न तत्वों विशेषकर धातुओं से एक्स किरणों की आवृत्ति पर अध्ययन किया और यह पाया कि तत्वों से निकलने वाली एक्स किरण की आवृत्ति का वर्गमूल हमेशा एक पूर्णांक के समानुपाती होती है। जो एक्स किरण, जैसे कि अभी मैंने बताया, एक्स किरण की जो आवृत्ति होती है वो हमेशा एक पूर्णांक संख्या होती है, जे के बराबर होती है। और जे क्या है, यहाँ पे पूर्णांक है, मतलब क्रमांक है। इसका अर्थ यह हुआ कि यहाँ जो पूर्णांक जे है वह किसी भी तत्व का मूलभूत गुण को प्रदर्शित करने वाला क्रमांक है। यहाँ पे जो जेड है वो किसी भी तत्व के गुण को प्रदर्शित करने वाला क्या है, नंबर है, एक क्रमांक है, जिसे क्या कहा गया, परमाणु क्रमांक कहा गया, ठीक है। किसी भी तत्व के भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के क्या होते हैं, आवर्ती फलन होते हैं। अर्थात यदि तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक में व्यवस्थित किया जाए तो एक निश्चित अंतराल के बाद गुणों गुणों में समानता की पुनरावृत्ति होती है।
ये कहा था मेंडलीफ ने। किसी भी तत्व के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन है। मतलब अगर तत्वों को परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम पे रखें, ठीक है, तो एक निश्चित अंतराल के बाद हमें समान गुण वाले तत्व मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे हाइड्रोजन परमाणु क्रमांक एक, लिथियम, उसके बाद हीलियम आता है, लेकिन उस समय हीलियम को लास्ट में रखा गया था। तो यहाँ पे देखते हैं hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium. तो अगर इनके बढ़ते हुए क्रम पे रखें, हाइड्रोजन का एक होता है, हीलियम का दो, लिथियम का तीन, बेरिलियम का चार, बोरान का पाँच, कार्बन का छः, नाइट्रोजन का सात, ऑक्सीजन का आठ और फ्लोरीन का नौ, नियान का दस, सोडियम का ग्यारह। अगर इनके बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक पर रखें तो एक निश्चित अंतराल के बाद, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे हीलियम के बाद हमें समान गुण वाले तत्व मिल जाते हैं लिथियम, तो उसके नीचे में रख देंगे। उसके बाद कुछ बाद और दूर जाते हैं तो यहाँ पे क्या होता है आपको यहाँ पे, ठीक है, फिर से समान गुण वाले तत्व मिल जाते हैं तो यहाँ पे उठा के यहाँ पे रख दिया गया। मतलब जैसे जैसे तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक पे रखें तो कुछ समय के बाद, कुछ अंतराल के बाद समान गुण वाले तत्व हमें मिलते जाते हैं। मतलब ये कहें कि तत्वों को उनके परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम पे रखें तो क्या होता है, गुणों की क्या होती है, पुनरावृत्ति होती है। यहाँ पे ये है कि यहाँ पे हाइड्रोजन के जो गुण हैं कुछ अंतराल के बाद हमें वही गुण वाले तत्व फिर से मिलेंगे। उसके बाद कुछ अंतराल के बाद यहाँ पे लिथियम के जो गुण हैं वही गुण वाले तत्व हमें फिर से मिलेंगे। इसी को बोला जा रहा है गुणों की क्या होती है, पुनरावृत्ति होती है। किसी भी तत्व के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। यहाँ पे उसका मतलब क्या है वहाँ पे दिया है, यदि तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक में रखते जाएं तो एक निश्चित अंतराल के बाद हमें समान गुण वाले तत्व फिर से मिलते हैं। ठीक है, तो यह है मेंडलीफ की आवर्त मेंडलीफ की आवर्त तालिका के नियम। तो अब यहाँ पे देखो आवर्तिता का कारण, आखिर में ऐसा क्यों होता है कि अगर तत्वों को उनके बढ़ते हुए क्रमांक पे रखें, बढ़ते हुए क्रमांक पे रखें तो हम हमें समान गुण वाले तत्व क्यों मिलते हैं। लिथियम मिल जाता है, उसके बाद यहाँ पे सोडियम मिल जाता है, समान गुण वाले तत्व, ऐसे में ऐसा क्यों मिलता है? तो यहाँ पे देखो उसका आंसर है, आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो कि बढ़ते हुए ऊर्जा स्तर के आधार पर दिया गया है, अब बाहु नियम के आधार पर दिया गया है, है ना। कोई यदि देखा जाए तो अंतिम कक्ष के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, अंतिम कक्ष यहाँ पे one S two, two S one, sodium का देखें तो यहाँ पे एस वन, और पोटेशियम का देखें तो वहाँ पर भी एस वन, रूबिडियम का देखें तो वहाँ पर भी एस वन, यहाँ पर भी सीजियम का एस वन और यहाँ पे फ्रांसियम का भी एस वन है। मतलब अंतिम कक्ष को देखते जाएं तो वास्तव में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की क्या हो रही है, पुनरावृत्ति हो रही है। अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की पुनरावृत्ति हो रही है तो गुणों में पुनरावृत्ति होना क्या है, जायज़ है। ठीक है, तो इसी ये है आवर्तिता का कारण। ऐसा आवर्तिता क्यों मिलता है, हमें समान गुण वाले तत्व क्यों मिलते जाते हैं, तो इसका कारण है क्योंकि इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में क्या होती है, समानता होती है। इसी कारण हमें समान गुण वाले तत्व मिलते जाते हैं। ठीक है, आप लोग इसके बारे में पढ़िएगा। दीर्घ आवर्त तालिका सारणी के संरचनात्मक तथ्य, प्रथम आवर्त में कितने तत्व है, द्वितीय आवर्त में कितने तत्व है, तृतीय आवर्त में कितने तत्व है, इन सबको आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, ये है। ठीक है।